नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सावन में नमक से सबसे जल्दी लोग करोड़पति क्यों हो जाते हैं? आप भी बन सकते हैं जल्दी अमीर। दोस्तों, आखिर नमक से सबसे जल्दी लोग करोड़पति क्यों हो जाते हैं? क्यों नमक से सबसे जल्दी पैसा चुंबक की तरह आता है? जानिए इसके पीछे की सच्चाई। दोस्तों, नमक जो हर घर में बड़े ही आसानी से मिल जाता है। आपको बता दें कि खाने में नमक कम हो तो वो खाना बेस्वाद लगता है। थोड़ा सा नमक आपके खाने को लाजीज बना देता है। जब से नमक की खोज हुई है तभी से ही ये माना जा रहा है कि इसके, इसमें नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने की अद्भुत शक्ति होती है। वास्तु विज्ञान के अनुसार नमक हर घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बहुत तेजी से करता है। कहा जाता है कि जहां पर नमक नहीं होता वहां पर भूत प्रेत वास करते हैं और ऐसे घरों में सुख समृद्धि भी नहीं होती। ऐसे में हम ये जानते हैं कि नमक का ये उपाय करने से सबसे जल्दी व्यक्ति धनवान क्यों हो जाता है। तो चलिए जानते हैं नमक का वो चमत्कारिक उपाय जो रातों रात बदल सकता है आपकी किस्मत और आपको रातों रात करोड़पति बना सकता है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, Vastu Shastra के अनुसार नमक में एक अलग तरह का आकर्षण होता है और इसी वजह से नमक का इस्तेमाल कई मंत्र और तंत्र टोने टोटके में भी किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि नमक नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट कर सकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करता है। कुछ लोग तो वशीकरण के लिए भी नमक बहुत उपयोग करते हैं। तंत्र के अनुसार नमक को सही तंत्र मंत्र के साथ प्रयोग किया जाए तो आपको धनवान भी बना सकता है, आपको करोड़पति भी बना सकता है। दोस्तों, नमक एक नमक और कांच ये दोनों ही राहु के कारक होते हैं। इसीलिए यदि आप नमक को कांच के डब्बे में भरकर शौचालय स्नान में रखते हैं तो वहां से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। साथ ही इस उपाय से वहां मौजूद सूक्ष्म कीटाणु नष्ट हो जाते हैं। शौचालय में सबसे अधिक नकारात्मक ऊर्जा होती है, ऐसे में यह उपाय उसे दूर करने के लिए काफ़ी बेहतर होता है। दोस्तों, नंबर दो, नमक का पोछा करे माला माल। वैज्ञानिक दृष्टि से ये उपाय बहुत कारगर है। जब भी आप घर में पोछा लगाए तो उसमें कुछ नमक यानी उसमें मिला ले पोछे में। हफ्ते में कम से कम एक या दो बार नमक का पोछा अवश्य लगाएं, शीघ्र ही धन की प्राप्ति होती है। यह नमक पूरे घर को सकारात्मक ऊर्जा से भर देता है। घर की तरक्की के लिए नमक से पोछा हमेशा लगाना चाहिए, क्योंकि सकारात्मक ऊर्जा लक्ष्मी माता को भी अंदर आने में प्रवेश करने के लिए आकर्षित करती है।
और दोस्तों, माता लक्ष्मी जी इससे प्रसन्न होती हैं। दोस्तों, नंबर तीन, नमक को कांच की थैली में भरकर उसके अंदर चार पांच लौंग डाल दें। ऐसा करने से घर में धन की बरकत हमेशा बनी रहती है और माता लक्ष्मी जी भी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। दोस्तों, नंबर चार, नमक वाले पानी से हाथ पैर धोने से या फिर स्नान करने से बहुत अधिक लाभ होता है। इससे आपका शरीर फ्रेश रहता है और अंदर की जो पॉजिटिव एनर्जी आती है। साथ ही नमक वाले पानी से स्नान करने से नींद बहुत अच्छी आती है और बीमारियां भी छू नहीं सकती है। दोस्तों, नंबर पाँच, व्यक्ति को सबसे ज़्यादा लाभ तब होता है जब ये उपाय करें। हर शनिवार के दिन थोड़ा सा नमक 200 ग्राम काली दाल 500 ग्राम चावल और लाल सूखी मिर्च, इन सभी चीज़ों को दान करने पर व्यक्ति का भाग्य प्रबल होता है और माता लक्ष्मी जी दौड़े दौड़े घर में प्रवेश करती हैं। धन दौलत शोहरत बड़े ही आसानी से उसे प्राप्त होता है। शनि ग्रह की कुदृष्टि भी समाप्त हो जाती है। ऐसे में धन की देवी माता लक्ष्मी जी आपसे बहुत प्रसन्न होती हैं। इसलिए ये काम अवश्य करें, क्योंकि ये काम मैं भी करता हूँ और मुझे इसका लाभ भरपूर तरीके से होता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं धन की देवी माता लक्ष्मी जी सदैव आपके साथ रहें, आपके घर में रहें और वास करें, हर सुख दुख में माता रानी साथ दें, तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें जय माता लक्ष्मी। और एक लाइक तो बनता है दोस्तों, साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को दोस्तों के बीच और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। जय माता लक्ष्मी।